अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हुमा सुल्तान और आज मेरे किचन में बनी है बहुत ही मज़ेदार सी खीर। बहुत ही आसान तरीके से मैंने इसको बनाया है। बहुत ही अच्छी क्रीमी और दानेदार खीर है। टेक्सचर देखें आप कितना ज़बरदस्त है इसका। आप लोग भी इसे अपने घर पे बनाएंगे तो इंशाल्लाह सब लोगों को बहुत पसंद आएगी। बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत आसान तरीके से मैंने इसको बनाया है। मैं आपको टेस्ट करके बताती हूँ कैसी बनी है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही टेस्टी बनी है ये। तो ये बहुत ही मज़ेदार सी खीर बनाने के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए और इसे मैंने किस तरह से बनाया तो चलिए फिर मैं आपको बताती हूँ।
अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बराबर में जो ये बेल का आइकॉन है इसको दबाने से मेरी वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने को मिलेगी। वीडियोस अच्छी लगे तो थम्स अप दें।
खीर बनाना स्टार्ट कर रही हूँ मैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक लीटर मैंने दूध लिया है, उसको मैंने गर्म करने के लिए रख दिया। इसमें उबाल आ जाएगा तो फिर मैं और चीज़ें शामिल करूँगी। बहुत ही आसान तरीके से मैं ये खीर बनाऊँगी और बहुत ही टेस्टी बनती है और जल्दी से बन जाती है। दूध में उबाल आ गया है, इसको मिक्स कर दूँगी मलाई को मैं इसमें। क्वार्टर कप मैंने बासमती राइस लिए हैं, इसको मैंने भिगो दिया था एक घंटे के लिए। जब ये नरम हो गए तो मैंने हाथों से मसल के इसको इस तरह से कर लिया है। ये डालूँगी इसमें। एक लीटर दूध में क्वार्टर कप चावल डाले मैंने। मिक्स कर देंगे इसको। तीन छोटी इलायची इसको मैंने कूट लिया है, ये डालूंगी इसमें। हल्की हल्की आंच पे ये पकता रहेगा, दूध गाढ़ा हो जाएगा और चावल भी गल जाएंगे। तो फिर मैं आगे का प्रोसेस आपको दिखाती हूँ। आधा घंटा हो गया खीर को पकते हुए। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है, ये गाढ़ी गाढ़ी हो गई है। इसमें कंडेंस मिल्क शामिल करूँगी मैं। हाफ कप कंडेंस मिल्क डाल रही हूँ। छोटी इलायची के छिलके निकाल रही हूँ मैं इसमें से, बुरे लगते हैं ये। कंडेंस मिल्क डाल के मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। थ्री टेबल स्पून में चीनी डाल रही हूँ इसमें। मिक्स कर देंगे इसको। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा आपके यहाँ खाया जाता हो। बहुत से लोगों के ज़्यादा तेज़ मीठा खाया जाता है, बहुत से लोगों के कम खाया जाता है। इसको मैं घोटती भी जा रही हूँ इस तरह स्पून से। कंडेंस मिल्क और चीनी डाल के मैंने इसको मिक्स कर लिया है अच्छी तरह से। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है ये। अब इसमें क्रीम शामिल करूँगी। एक सौ पच्चीस एम एल का ये पैक है। बहुत ही अच्छी क्रीमी सी बनेगी ये खीर। हाफ कप क्रीम डाली है मैंने इसमें। मिक्स कर देंगे इसको। इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है। बहुत ही अच्छी क्रीमी क्रीमी बनती है खीर। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है, दानेदार और क्रीमी। आंच बिल्कुल हल्की रखी हुई है मैंने, वरना जल जाएगी नीचे से। पिस्ते बादाम मैंने कट कर लिए हैं, थोड़े से ये अभी डालूंगी, थोड़े से ऊपर गार्निशिंग में डालूंगी।
मिक्स कर देंगे इसको और ये बहुत ही ज़बरदस्त सी हमारी खीर तैयार हो गई है। थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो फिर मैं डिश आउट करके आपको दिखाती हूँ। चूल्हा मैंने बंद कर दिया है। जी तो ये थी हमारी बहुत ही मज़ेदार सी बहुत ही इजी खीर, बहुत ही टेस्टी बनी है ये। आप लोग भी इसे अपने घर पे बनाएंगे तो इंशाल्लाह सब लोगों को बहुत पसंद आएगी। बहुत आसान तरीके से मैंने इसको बनाया है। ऊपर से मैंने गार्निश कर दिया पिस्ते और बादाम से, बहुत ही टेस्टी लगते हैं इसमें ये। अभी ये गर्म है हल्की सी, इसको मैं फ्रिज में रख दूँगी थोड़ी देर के लिए। दो से तीन घंटे में खूब अच्छी ठंडी हो जाएगी ये। और ठंडी ठंडी खीर बहुत ही टेस्टी लगती है ये। थिकनेस देखें जैसी होती है खीर की, बिल्कुल परफेक्ट है इसकी और ठंडी ठंडी बहुत ही टेस्टी लग रही है ये। आप लोग भी ये मज़ेदार सी खीर घर में बनाकर ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह सब लोगों को बहुत पसंद आएगी।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।